साई सरकार में करप्शन के नए रिकॉर्ड ना बने ये कैसे मुमकिन है, और रिकॉर्ड बनाने में karachi डेवलपमेंट अथॉरिटी पेश पेश ना हो ये भी मुमकिन नहीं। जी हाँ, KDA ने एक बार फिर अपने ही जालसाजी के तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। ताज़ा कारनामे में तो बराह रास्त साबिक DG KDA Naveed Anwar मुलव्विस निकले हैं। KDA में बतौर माली भर्ती होकर सियासी बुनियादों पर भर्ती होने वाले साबिक डीजी KDA ने तो इल्ज़ामात को मुस्तरद किया है, मगर ज़राए का दावा है कि नए स्कैंडल में जिस क्वालिटी से क्वालिटी को नवाजा गया है इसमें बराह रास्त एक सियासी जमात के सरबराह की भी आशीर्वाद शामिल थी और 8 फरवरी के इलेक्शन से कबल नवाजे गए क्वालिटी ने 10 करोड़ रुपए भी सियासी जमात को दिए हैं। Prime News को मिलने वाली इत्तलाआत के मुताबिक malir एक्सप्रेस की तामीर के दौरान रिक्लेम की अराजी, जो कि sindh हुकूमत की मलकियत समझी जाती है, KDA के साबिक DG Naveed Anwar, member finance Mohammad Shahid, director planning urban design Rafiq Khuhro, director legal Iftikhar Ahmed ने अरबों रुपए मालियत की जमीन जालसाजी से बड़े क्वालिटी वाले अंदाज में मनपसंद क्वालिटी कंपनी को अलॉट कर दी। मज़कूरा 10 एकड़ जमीन कोरंगी स्कीम 41 में शामिल है। इस बड़े फ्रॉड के इतला मिलने पर चीफ सेक्रेटरी की जानिब से फौरी तहकीकात का हुक्म दिया गया, जिसके बाद अफसरान को फौरी मुअत्तल कर दिया गया। karachi डेवलपमेंट अथॉरिटी के मुअत्तल किए जाने वाले अफसरान पर पहले भी नैब और एंटी करप्शन में मुख्तलिफ नौइयत के इल्ज़ामात की तहकीकात की जा रही है, जबकि सरकारी ख़जाने को नुकसान पहुंचाने का भी साबिक डीजी पर इल्ज़ाम है। निगरां दौर हुकूमत में बतौर डीजी KDA में खदमात अंजाम देने वाले नवीद अनवर पर राशिद मिनहास रोड पर लकी वन शॉपिंग मॉल से मुत्तसिल अराजी के हवाले से अलग से तहकीकात की जा रही हैं। इस हवाले से इल्ज़ाम है कि KDA अफसरान ने मिली भगत करके सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की खिलाफ वर्जी करके ज़मीन का स्टेटस तब्दील किया, जबकि क्लिफ्टन में भी एक महंगे प्लॉट की जालसाजी की छानबीन शुरू कर दी गई है। जराये का कहना है कि malir एक्सप्रेस की जिस अरबों रुपए मालियत की जमीन के केस में KDA अफसरान को मुअत्तल किया गया है, उसकी तहकीकात के दौरान इस बात का भी इंकशाफ हुआ कि KDA अफसरान ने जालसाजी में क्वालिटी का इस तरह ख्याल रखा कि जब सारे लेन देन के मामलात तय किए जा रहे थे तो इस मीटिंग में सियासी जमात के अहम रहनुमा भी मौजूद थे। karachi डेवलपमेंट अथॉरिटी के जराये के मुताबिक malir एक्सप्रेस वे की अराजी के अलॉटमेंट के लिए बाकायदा तौर पर जालसाजी के रिकॉर्ड तोड़े गए और कई सरकारी दस्तावेजात जाली बनाई गईं। रिपोर्ट के मुताबिक जमीन के अलॉटमेंट के लिए director planning urban design Rafiq Khuhro ने सारी डिजाइनिंग की और क्वालिटी मंसूबा पेश किया, जिसके बाद मेंबर फाइनेंस ने इसकी अप्रूवल दी। रिकॉर्ड के मुताबिक इस सारे मामलात पर sindh हुकूमत की जानिब से बाकायदा तौर एक आला सतह की तहकीकाती कमेटी भी बनाई गई है। रिपोर्ट में इस बात का भी इंकशाफ किया गया कि निगरान दौर हुकूमत में KDA में तैनाती के लिए बाकायदा तौर पर एक बड़े बिल्डर ने क्वालिटी बरकरार रखते हुए कई अहम ओहदों पर तैनातियाँ करवाई और malir एक्सप्रेस वे की जमीन के अलॉटमेंट के दौरान रुकावटें खड़े करने वाले अफसरान को खड्डे लाइन लगाकर मनपसंद अफराद को तैनात कराया, जिन्होंने सरकार से नमक हरामी करते हुए बिल्डर का हक नमक अदा किया। जराये का कहना है कि sindh हुकूमत ने सारे मामले को नैब और एंटी करप्शन को भेजने की सिफारिश की है। जराये का ये भी कहना है कि साबिक डीजी नवीद अनवर के दौर में लाइन्स एरिया रीसेटलमेंट प्रोजेक्ट के दो पाँच अरब रुपए मालियत के प्लॉटों का मामला भी सामने आया है। ताहम इस हवाले से तहकीकात अभी इब्तदाई मराहिल में है और मौजूदा डी जी KDA से इस हवाले से तमाम रिकॉर्ड तलब किया गया है। Prime News, Karachi.